नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। मैं आपके समक्ष मुन्ना कुमार आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। क्या होने वाला है कि भाई इतिहास का ये हिस्ट्री का चैप्टर है, यह class 12 का है और 2021 के पेपर हैं, ठीक है। अभी तक आप लगातार वीडियो देखते आ रहे हैं, उसको लिए बहुत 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 धन्यवाद आप लोगों का। 2000 में 9 से पेपर करवा रहा हूं और 2023 तक जो है 24 में जो एग्जाम देने वाले हैं बच्चे, उन 2023 तक मैं पेपर कराऊंगा। और इससे ज़्यादा आपके क्वेश्चन एग्जाम में नहीं पूछे जाएंगे। मैंने कई बार बताया है कि इससे ज़्यादा नहीं पूछे जाएंगे। जो 400 से प्लस नंबर लाना चाहते हैं तो पूरा वीडियो को देखेगा। अगर व्यक्ति अगर नहीं भी पढ़ा है तो 400 प्लस नंबर लाएगा। और 400 से अगर जो कम लाना चाहता है भैया कि पढ़ना ही नहीं है तो वीडियो को आधा देखिए आधा ना देखिए। और नहीं लाना है, आपको पास होना है सिर्फ, तो वीडियो मत देखिए, जैसे मन जाइएगा वैसे लिख दीजिएगा, पास हो जाइएगा मेरे दोस्त। मेरे तरह से ये गारंटी है कि आप लोग सभी पास हो जाएंगे। भगवान से मैं दुआ करूंगा कि जो भी मेरे वीडियो पर आ गए हैं सबकी सब पास हो जाएंगे, लेकिन ज़्यादा नंबर लाने के लिए पूरा वीडियो को आप ज़रूर देखिए। मैं आपको बता दूँ, ये ट्वेल्थ क्लास का है, हिस्ट्री का सभी विषय का मैं दूंगा और इससे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। अब इसको पढ़ने के बाद पेपर जाकर लगाइए और देखिए कि मास्टर ने सही में वास्तव में सही बताया है या गलती बताया, इससे ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं। पहले हम लोग पहले 40 क्वेश्चन कर रहे थे, फिर 50 क्वेश्चन किए, अब करेंगे 100 क्वेश्चन, यानी 2021 के पेपर में 100 क्वेश्चन आपके जो मिलेंगे, जिसमें से 50 क्वेश्चन को टिक लगाना है और 50 क्वेश्चन छोड़ देना है, यानी 50 नंबर आपके MCQ से बनने वाले हैं और 50 नंबर आपके सब्जेक्टिव से बनने वाले हैं। टोटल 100 नंबर के बनेंगे हिस्ट्री से। बस आपके 10 से 12 वीडियो हैं और बीस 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 मिनट का वीडियो है, तो आप उसके हिसाब से अगर कर लेते हैं तो आपके अंदर एक समझ और बन जाएगी, ठीक है। और बिना देरी किए हम स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन, ठीक है। तो इस पहला क्वेश्चन को आप देखते जाएंगे, जल्दी जल्दी करने का प्रयास करेंगे। आज हो सकता है कि जो पहले 20 मिनट लगते थे 22 मिनट हो गए, हो सकता है 25 मिनट लगे, ठीक है। लेकिन जल्दी जल्दी पूरा देखेंगे, जो देखेगा वही आगे बढ़ेगा, जो नहीं देखेगा तो बात काम खत्म ही है। लिखा है पहला क्वेश्चन कि the my experiment with truth किसकी आत्मकथा है? तो the my experiment with truth जो है किसकी आत्मकथा है? तो यह महात्मा गांधी की आत्मकथा है, याद रखेंगे। क्वेश्चन लिखा है कि सर की उपाधि किसने वापस ली थी? तो आप जानते हैं कि जब जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था तेरह अप्रैल, ठीक है, तेरह अप्रैल, ठीक है, तेरह अप्रैल, तेरह अप्रैल आठ उन्नीस सौ निन्यानवे, उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में कहाँ हुआ था भैया? तो अमृतसर में हुआ था जलियांवाला बाग। तो उसी समय जो थे रविन्द्रनाथ टैगोर ने केसर ए केसर हिंद की उपाधि जो त्याग दी थी, तो यही सर हिंद की उपाधि बोल रहा है। और महात्मा गांधी ने नाइटहुड की उपाधि त्यागी थी। तो यहाँ पर सर की उपाधि बोल रहा है, तो ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सी आपका राइट हो जाएगा। कोई दिक्कत है?
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि लिखा है कि उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम को क्या कहा जाता है। तो उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम को आप भली भांति जानते हैं कि उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में रोलेट एक्ट भी आया था। तो अधिनियम की बात बोल रहा है तो यहाँ पर माउंट, माउंटेन चेम्स सुधार एक्ट की बात हो रही है, तो यहाँ पर ऑप्शन सी आपका राइट हो जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन, ठीक है, चौथा क्वेश्चन, जल्दी जल्दी हम देखते हैं इसको। अगला क्वेश्चन लिखा है कि 24 जनवरी 1950 को संविधान सभा में संविधान, संविधान सभा के कितने सदस्यों ने संविधान पर हस्ताक्षर किया था? यानी 24 जनवरी को जो संविधान बन गया था उसमें कितने लोगों ने साइन किया था? तो वो हो जाएंगे आपके दो सौ कितना चौरासी जो थे उन्होंने उस पर साइन किया था। इस बात को भी ध्यान रखेंगे, ठीक है। जबकि कैबिनेट मिशन की बात करें कि कैबिनेट मिशन के सदस्य कितने थे, तो कैबिनेट मिशन, ठीक है, कैबिनेट मिशन कब आया था? तो उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में कैबिनेट मिशन भारत आया था, इस बात को याद रखेंगे। इसमें तीन सदस्य थे जिसका नाम था पैथिंग लॉरेंस, ए, ए बी अलेक्जेंडर और सर अस-, स्टेफोर्ड क्रिप्स, यानी तीनों जो सदस्य थे तो इनमें से सभी आपका राइट हो जाएगा, ठीक है। इसकी कहानी आप देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट में जाइए और आप जो आधुनिक इतिहास का है उसको आप देखिए, पूरा कहानी को समझाया गया है उसमें, ठीक है। लिखा है कि भारतवर्ष, भारतवर्ष किस वर्ष गणतंत्र हुआ था? गणतंत्र यानी आज़ाद हुआ था उन्नीस सौ सैंतालीस को, लेकिन संविधान कब लागू हुआ? तो 1950 को। तो यानी ऑप्शन जो हो जाएगा वह हो जाएगा छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को, तो ये हो जाएगा आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। गणतंत्र की बात कर रहा है स्वतंत्र, ठीक है, तो ये हो जाएगा 1950 को। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करेंगे, भारत का अंतिम वायसराय कौन था? तो भारत का अंतिम वायसराय जो था राजगो श्री सी राजगोपालचारी जो थे अंतिम वायसराय थे। ज़्यादा फास्ट बोल रहे हैं, धीरे धीरे बोलने का प्रयास कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि सौ क्वेश्चन है इसलिए थोड़ा थोड़ा बोल दे रहे हैं कि जल्दी जल्दी याद कर लीजिए, टाइम आदमी के पास कम रहता है। या देखिए यहाँ पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? तो भारतीय राष्ट्र भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में हुई थी। इनके संस्थापक ए ओ ह्यूम थे, इन बातों को ध्यान में रखेंगे, ठीक है। और ये कहाँ हुआ था? तो मुंबई के तेजपाल गोकुलदास कॉलेज है वहीं पर हुआ था। और उसमें कितने लोग थे? तो बहत्तर लोग शामिल थे। इस बात को भी ध्यान में रखेंगे। आइए आगे देखते हैं, ठीक है, यहाँ पर देख लेते हैं जल्दी जल्दी। आइए, लिखा है कि स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो राष्ट्रपति बने थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और प्रधानमंत्री बने थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। भारत स्वतंत्र, जब भारत स्वतंत्र हो गया तो राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को बनाया गया और प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू को बनाया गया था। ये बात भी ध्यान में रखेंगे। लिखा है कि जय हिंद का नारा किसने दिया था? तो भली बात ही जानते हैं कि सुभाष चंद्र बोस, सुभाष चंद्र बोस ने जय हिंद का नारा दिया था। ठीक है, अब बात करेंगे कि ता तहकीक ए हिंद किसकी यात्रा वृत्तांत है? तहकीक ए हिंद जो है किसकी यात्रा वृत्तांत है? तो ये भली भांति जानते हैं कि अलबरूनी की है। अलबरूनी की पुस्तक है किताब उल हिंद, जो गजनबी के समय भारत आया था, इस बात को भी ध्यान रखेंगे। क्वेश्चन लिखा है कि East English English East India Company की स्थापना कब हुई थी? तो ये बात हो गई, तो वह हुआ था सोलह सौ ईस्वी में, इकतीस दिसंबर सोलह सौ सोलह सौ ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना होती है और उस समय ब्रिटेन की राजकुमारी जो थी एलिजाबेथ, इस बात को भी ध्यान में रखेंगे। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं, थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं, जाइए मत भाई, अब पूरा वीडियो को देखिएगा तब ना समझ में आएगा, पूरा देखते नहीं है तो कहाँ से होगा, पूरा वीडियो को देखिए तब ना। ठीक है, थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं, आपको परेशानी ना हो। ठीक है, अब देखिए बात करें, लिखा है कि संथाल विद्रोह हुआ था, कब हुआ था भैया? तो संतरा संथाल विद्रोह जो हुआ था वह 1855 में, इस बात को याद रखेंगे। लिखा है कि किस गवर्नर जनरल ने महालवाड़ी व्यवस्था को लागू किया था? तो इसमें दिया है लॉर्ड बेंटिंक दिया है, लेकिन वा, वारिंग लॉर्ड हेस्टिंग होगा, इस बात को याद रखेंगे। ठीक है, इसके ऑप्शन के अनुसार महालवाड़ी व्यवस्था लॉर्ड बेंटिंक होगा, ऑप्शन सी हो जाएगा, लेकिन आपके एनसीईआरटी बुक में ये दिया है तो लॉर्ड हेस्टिंग को ही क्लिक करेंगे अगर लिखा रहेगा तो। ठीक है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। लिखा है कि संत संथाल विद्रोह के नेता कौन थे? तो आप जानते हैं कि संथाल विद्रोह कब हुआ, तो 1855 में। इसके नेता जो थे सिद्धू और कानू जो थे, इनसे संथाल विद्रोह के नेता थे। ठीक है, लिखा है कि ढक ढक्कन दंगा आयोजन का गठन कब हुआ था? तो ढक्कन आयोजन दंगा का जो गठन हुआ था 1875 ईस्वी में हुआ था। यहाँ पर बात करेंगे कि रानी लक्ष्मीबाई को किस किन नाम से जाना जाता है, माने रानी जो लक्ष्मीबाई है उनको किन किन नाम से जाना जाता है? तो छबीली के नाम से भी जाना जाता है, मनु के नाम से भी जानता जाना जाता है और मणिका मणिका के नाम से जाना, यानी तीनों नाम से जाना जाता है। तो ये सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, अठारहवां क्वेश्चन की अवध में अठारह सौ स्वतंत्रता की क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? यानी अवध में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? तो वह हो गए हो जाएगा आपका हजरत, ठीक है, हजरत बेगम हजरत महल ने किया था। ठीक है, कौन किया था? बेगम बेगम हजरत महल। आपका ऑप्शन जो हो जाएगा सी आपका राइट हो जाएगा। कोई दिक्कत है यहाँ तक? आप भैया जाइए मत, थोड़ा सा आप डिस्टर्ब मत हो किया, पूरा देखिए वीडियो को, ज़्यादा फास्ट बोलें, धीरे धीरे बोलने का प्रयास करें कि आपके कंप्लीट हो जाए। ठीक है, आइए लिखा है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होती है और जिसे जिसे सिपाही विद्रोह के नाम से जाना जाता है, उस समय जो गवर्नर जो उस समय गवर्नर जनरल जो था लॉर्ड कैनिंग था, यानी ऑप्शन आपका सी जो हो जाएगा राइट हो जाएगा। लिखा है कि नेक्स्ट क्वेश्चन में कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के तत्कालीन कारण क्या थे? तो आप जानबे करते हैं कि मंगल पांडे जो थे, वह मंगल पांडे को पता चल गया कि जो बंदूक है राइफल, वह राइफल में क्या हुआ था, चाम नोच कर मारना पड़ता था। और मंगल पांडे क्या थे, मंगल पांडे जो थे पंडित थे, और पंडित को चाम तो सुभाता नहीं था, इसलिए चर्बी वाले कारतूस के लिए क्या हुआ, तात्कालीन कारण भी हुआ। और 10 मई अठारह सौ अठारह से मेरठ से क्या होता है कि यह अठारह सौ सत्तावन की क्रांति स्टार्ट हो जाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या लिखा है कि निम्नलिखित में से किसने मोहनजोदड़ो का उत्खनन करवाया था? उत्खनन का मतलब खुदाई किसने करवाई थी? तो आप जानते हैं कि हड़प्पा की खुदाई दयाराम साहनी, और कब करवाई थी? 1921 में, जबकि मोहनजोदड़ो की खुदाई जो थे राखल दास बनर्जी कब? 1922 ईस्वी में। तो याद रखेंगे, तो ये मोहनजोदड़ो पूछ रहा है तो डी आपका ऑप्शन राइट हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या लिखा है कि किस धातु का ज्ञान सिंधु घाटी के वासियों को नहीं था? तो आप भली भांति जानते हैं कि सोना का व्यापार करते थे, चांदी का व्यापार करते थे, तांबा का व्यापार करते थे, लोहा का व्यापार करते थे? नहीं जी, तो ये आपका नहीं करते हैं, तो ये आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी आपका राइट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, ठीक है, थोड़ा सा रुक रुक के देखते हैं भाई, भागिए मत आप, आप लोग कमेंट करते रहिए। लिखा है कि एसी एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? तो ये करने वाले व्यक्ति थे, आप भली भांति जानते हैं मेरे दोस्त कि इनके जो, जो स्थापना करने वाले थे विलियम जोन्स जो थे, इन्होंने इसने क्या किया था कि एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की थी विलियम जोन्स। ठीक है, हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है? तो आप भली भांति जानते हैं कि हड़प्पा जो है रावी नदी के किनारे है। जबकि बात करेंगे सिंधु जो है, यह सिंधु किस मोहनजोदड़ो जो है सिंधु नदी के किनारे है, इस बात को याद रखेंगे। मोहनजोदड़ो सिंधु नदी के किनारे है, इस बात को याद रखेंगे। लिखा है कि कलिंग की लड़ाई कब लड़ी गई थी? तो कलिंग की लड़ाई जो है, कलिंग का मतलब उड़ीसा में अलग जगह है, कलिंग की लड़ाई होती है। और अशोक और वहाँ के राजा खारवेल जो है कब होता है, दो सौ दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में कलिंग की लड़ाई होती है और यह अशोक के तेरहवें शिलालेखों में वर्णन किया गया है। अशोक के कुल चौदह शिलालेख थे, जिसमें तेरहवें शिलालेख में जो कलिंग की लड़ाई हुई थी उसका वर्णन किया गया है। तो ऑप्शन आपका ए जो हो जाएगा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करेंगे कि अशोक किस वंश का राजा था, तो अशोक आप जानते हैं मौर्य वंश का। कैसे भैया? तो चंद्रगुप्त मौर्य ने चंद्रगुप्त मौर्य ने धनानंद को पराजित कर कर मौर्य वंश की स्थापना की। और मौर्य चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र था बिंदुसार, और बिंदुसार का पुत्र था कौन? सुसीम और अशोक। तो अशोक जो हुआ कौन से वंश से हुआ? तो मौर्य वंश से संबंधित था, इस बात को याद रखेंगे। लिखा है कि पाटलिपुत्र की स्थापना किसने की ही? तो पाटलिपुत्र के जो स्थापना करने वाले थे अजातशत्रु का पुत्र उदयन ने पाटलिपुत्र नगर की स्थापना की थी। तो आपका ऑप्शन जो हो जाएगा सी आपका राइट हो जाएगा। अब भागिए मत, पूरा वीडियो को देखिए, पूरा वीडियो को देखिए मेरे दोस्त, आपको पूरा समझ में आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन खाली लिखा है लास्ट में, लिखा है कि मुद्रा राक्षस पुस्तक का नाम है, किसने रचना की है? तो मुद्रा राक्षस के जो रचयिता हैं विशाख दत्त हैं, आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। मेगास्थनीज जो है इसने इंडिका पुस्तक की रचना की है। अर्थशास्त्र जो है ये कौटिल्य, जिसे चाणक्य और विष्णुगुप्त के नाम से जाना जाता है। आगे आते हैं, थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं, अब जाइए मत, देखते रहिए मेरे दोस्त, ठीक है। साफ साफ दिखाई दे रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। लिखा है कि समुद्रगुप्त की तुलना किससे की जाती है? जो समुद्रगुप्त की तुलना है वो किससे की जाती है? तो नेपोलियन से किया जाता है, इस बात को ध्यान रखेंगे। लिखा है कि बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? तो हमने बताया था कि बुद्ध का जन्म लुम्बिनी नामक स्थान पर जो नेपाल में पड़ता है वहाँ पर गौतम बुद्ध की जन्म हुई थी और उनका बचपन का नाम सिद्धार्थ था। और कौन से वंश से थे? तो शाक्य वंश से थे, इस बात को ध्यान में रखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है? तो हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है? क्या ताम्र युग की है, क्या लौह युग की है, क्या कांस्य युग की हो, या इनमें से कोई नहीं? तो आप जानते हैं कि हड़प्पा में किसकी प्रयोग होती थी? कांसा के। तो ऑप्शन आपका सी जो हो जाएगा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा है कि मोहनजोदड़ो का शाब्दिक मतलब होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा है कि मोहनजोदड़ो का शाब्दिक अर्थ होता है मृतकों का टीला। किसका टीला? भाई मृतकों को जहाँ दफनाया जाता था, मोहनजोदड़ो में मृतकों को जितना दफनाया जाता था, इसलिए मृतकों का टीला बोला जाता था। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करेंगे कि भारतीय पुरातत्व भारतीय पुरातत्व के पिता किन्हें कहा जाता है? तो भारतीय पुरातत्व के पिता जो है अलेक्जेंडर कनिंघम को कहा जाता है। यह बात में ध्यान में रखेंगे, हमने बताया है, लिखवा भी दिया है, आप वीडियो देखेंगे तो सब कुछ मैंने बताया है। यहाँ से वीडियो देखने के बाद एक भी क्वेश्चन छूटने वाले नहीं हैं, ठीक है। लेकिन एमसीक्यू में करवा दे रहा हूँ कि आपको समझ बन जाए। लिखा है कि हड़प्पा का उत्खनन किसने किया, किया था? तो हड़प्पा जो है आप भली भांति जानते हैं कि इसमें हो जाएंगे दयाराम साहनी ने हड़प्पा की खुदाई करवाई थी, ठीक है, किसकी? हड़प्पा ने। जबकि मोहनजोदड़ो की खुदाई करवाई थी राखलदास बनर्जी, और किनके नेतृत्व में हुआ था? तो सर जॉन मार्शल के नेतृत्व में हुआ था। ये भी आप बात ध्यान में रखेंगे। अगला क्वेश्चन, पैंतीसवां क्वेश्चन देखते हैं कि कालीबंगा कहाँ स्थित है? तो आप जानते हैं कि राजस्थान में कालीबंगा, कालीबंगा राजस्थान में स्थित है, जो भारत का राज्य होता है राजस्थान, ठीक है, मरुस्थलों का क्षेत्र यहाँ पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करेंगे कि लिखा है कि पाटलिपुत्र नगर की स्थापना किस नदी के किनारे हुई थी? तो मैंने लिखवाया था कि जो मगध था, सोलह महाजनपदों में सबसे आगे जो आता है मगध आता है उभर कर, और किस नदी के किनारे? तो हो जाएगा गंगा, सोन और पुनपुन। ऑप्शन आपका डी जो हो जाएगा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या लिखा है कि भारतीय इतिहास का कौन सा काल स्वर्ण काल के नाम से जाना जाता है? तो स्वर्ण काल के रूप में हम किसे जाना जाता है? तो तीन बात को याद रखेंगे, तीन बात को। पहला, पहला कि सोने के सिक्के किसने जारी करवाए थे? तो हिंद यूनानी। कौन थे? हिंद यूनानी, याद रखेंगे यूनानी। कौन थे? हिंद यूनानी, हिंद यूनानी। दूसरा पूछा जाएगा कि सबसे, सबसे पहले शुद्ध सोने के सिक्के किसने चलवाए थे? तो कुषाण। कौन चलवाए थे? कुषाण, ठीक है, सबसे शुद्ध सोने के सिक्के। और सबसे ज़्यादा मात्रा में सोने कौन से काल में चले थे? तो गुप्त काल में। तो यहाँ पर जिसे स्वर्ण काल के नाम से जाना जाता है, तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? तो गुप्त काल आपका राइट हो जाएगा, क्योंकि स्वर्ण काल के रूप में गुप्त काल को ही माना जाता है, ठीक है। वेदों की संख्या कितनी है? अब भली भांति जानते हैं कि वेदों की संख्या चार है, ऋग्वेद, अथर्ववेद, सामवेद और यजुर्वेद, ठीक है। और ऋग्वेद में आप जानते हैं कि दस मंडल, एक हज़ार अट्ठाईस सूत्र हैं, इस बात को ध्यान में रखेंगे। कोई दिक्कत है? नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करेंगे। लिखा है कि मौर्य साम्राज्य का प्रथम शासक कौन था? तो आप भली भांति जानते हैं कि मौर्य साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? तो चंद्रगुप्त मौर्य ने। तो शासक कौन होगा भैया? चंद्रगुप्त मौर्य ही होगा। शासक कौन बनेगा? यही तो बनेगा, राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन की ओर बात करेंगे, या अगला क्वेश्चन आपकी समक्ष है, चालीसवां क्वेश्चन, जल्दी जल्दी देखते हैं। लिखा है कि द्रौपदी किसकी पत्नी थी? आप जानते हैं, अगर आप महाभारत देखे होंगे तो भैया द्रौपदी किसकी पुत्र थी? पांचों भैया, पांचों भाई की पत्नी थी, पुत्र नहीं पत्नी, यहाँ पर भूलिएगा नहीं। द्रौपदी किसकी पत्नी थी पूछा गया है, ना कि पुत्र। उसके लिए सॉरी पुत्र बोला जा रहा है, जल्दी जल्दी बोल रहे हैं ना, सॉरी धीरे धीरे हम बोलने का प्रयास कर रहे हैं, ठीक है। द्रौपदी किसकी पत्नी थी? तो भैया भीम के भी पत्नी थी, युधिष्ठिर के भी पत्नी थी, अर्जुन के भी थी, नकुल और सहदेव सबकी थी। तो इसमें इनमें से सभी आपका राइट आंसर हो जाएगा। कोई दिक्कत है, कोई समस्या तो बताइए। लिखा है कि शेर ए पंजाब के नाम से किसे जाना जाता है? शेर ए पंजाब के नाम से किसे जाना जाता है? तो लाला लाजपत राय को शेर ए पंजाब के नाम से जाना जाता है, इस बात को याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा है कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने उन्नीस सौ उनचालीस में किस पार्टी का गठन किया था? इस बात को याद रखेंगे। आपका बयालीसवां क्वेश्चन जो है, आपका बयालीसवां क्वेश्चन आपका बहुत ही सुंदर और सुशील क्वेश्चन है। इसके ऑप्शन जो हो जाएंगे, बयालीसवां क्वेश्चन, इसने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी। सुभा नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने कौन से ब्लॉक की? फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी। इस बात को ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में बात करेंगे कि लिखा है कि चौदह नवंबर किसका किसका जन्म दिवस है? चौदह नवंबर जो है वह तैंतालीस जो हो जाएगा, तैंतालीस का चौदह नवंबर को किसका जन्मदिन है? तो इसमें हो जाएंगे ये जवाहरलाल नेहरू का जन्म दिवस है, याद रखेंगे, कोई दिक्कत होने वाली नहीं है मेरे दोस्त। जबकि बात करेंगे कैबिनेट मिशन कब आया था, तो उन्नीस सौ छियालीस में आया था, ठीक है, उन्नीस सौ छियालीस में कैबिनेट मिशन भारत आया था और उसमें तीन सदस्य हमने बताया था कि तीन सदस्य थे, अलेक्जेंडर, ठीक है, अलेक अलेक्जेंडर थे, सर पैथिक लॉरेंस थे, ठीक है, और स्टेपस क्रिप्स थे। यह तीन व्यक्ति इंग्लैंड से भारत आए थे, ठीक है, कैबिनेट मिशन लेकर। यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करेंगे, थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं, जल्दी जल्दी आप देख लीजिए मेरे भाई मेरे दोस्त, पूरा देखिएगा वीडियो को, आप जाइए मत छोड़ के, आपके लिए मेहनत हो रहा है, आप भागेंगे तो कैसे मज़ा देगा। नंबर लाना है तो आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। लिखा है कि मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी, तो मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ छह ईस्वी में, याद रखेंगे। बंगाल विभाजन कब हुआ था, तो उन्नीस सौ पाँच में। इसके समय कौन सा हुआ था, तो लॉर्ड कर्जन, लॉर्ड कर्जन के समय बंगाल विभाजन हुआ था उन्नीस सौ छह में। आप भली भांति जानते हैं कि मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ ग्यारह में। आप भली भांति जानते हैं उन्नीस सौ सात में क्या हुआ था, उन्नीस सौ सात में उन्नीस सौ सात में गरम दल और नरम दल का बंटवारा हुआ था, इस बात को याद रखेंगे। और उन्नीस सौ ग्यारह में क्या हुआ था, बिहार जो है अलग कर दिया गया था, दिल्ली माने कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित किया गया था उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में, इस बात को ध्यान में रखेंगे। लिखा है नेक्स्ट क्वेश्चन, मैं सबका मॉडिफाई कर देता, लेकिन आप लोग कम समय वाला वीडियो ज़्यादा देखते हैं, इसलिए कम समय वाला मैं वीडियो आपको लिख रहा हूँ। अगर ज़्यादा समय वाला वीडियो चाहिए, निचोड़ पूरा बढ़िया बढ़िया से चाहिए, तो आप कमेंट करें कि जी सर हमको ये चाहिए, मैं आपको देने का ज़रूर प्रयास करूँगा पूरा, ठीक है। आगे बात करते हैं, लिखा है कि जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था, तो भली बात ही जानते हैं कि लाल बहादुर शास्त्री जो थे, इन्होंने जय जवान जय किसान कहकर संबोधित किया था। यानी ऑप्शन आपका कौन सा है भैया, ऑप्शन आपका सैंतालीस है, ठीक है।
सैंतालीस का ऑप्शन आप देखिएगा तो जय जवान जय किसान, सॉरी जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? तो लाल बहादुर शास्त्री ने, ठीक है। और भारत ये, ये मुख्यमंत्री ऐसे थे कि जो भारत में इनकी मृत्यु नहीं बल्कि विदेश में मृत्यु हुई थी, इस बात को याद रखेंगे। भारत का राष्ट्रगान कौन सा है? तो आप भारत का राष्ट्रगान आप जानबे कहते हैं, जन गण मन अधिनायक जय है भारत भाग्य विधाता। और राष्ट्रीय गीत क्या है? वंदे मातरम। ये इस बात को भी ध्यान में रखे रखे जाएंगे, ठीक है। राजेंद्र प्रसाद का जन्म कहाँ हुआ था? तो बिहार के सीवान जिले में हुआ था, याद रखेंगे, बिहार के सीवान जिले में। कहाँ? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और भारत के प्रथम राष्ट्रपति बने थे, ठीक है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और क्या बने थे? राष्ट्रपति, मुख्यमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू। इस बात को भी ध्यान में रखेंगे। अगला जाते हैं पचास, पचास आ गए हैं, जल्दी जल्दी देखेंगे। बस बस हो ही गया, आप भागिए मत, पूरा देखिए। भारत का संविधान कब लागू हुआ? तो आप जानबे करते हैं छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को, याद रखेंगे। प्रथम बौद्ध संगति कहाँ आयोजित किया गया था? आप भली भांति जानते हैं कि प्रथम बौद्ध संगति का आयोजन आपको पता होगा कि यह कहाँ हुआ था, राजगिरी में। उस समय के शासक कौन थे? तो उस समय के शासक थे अजातशत्रु। द्वितीय बौद्ध सभा का आयोजन कहाँ होता है? तो आप भली भांति जानते हैं वैशाली में। तृतीय कहाँ? पाटलिपुत्र में। चौथी कहाँ? कुंडलवन कश्मीर में। उस समय चौथी बौद्ध सभा का आयोजन के समय शासक कौन रहते हैं? तो कनिष्क रहते हैं। इस बात को ध्यान में रखेंगे मेरे दोस्त। ये कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं, जो मैं बोल रहा हूँ पूछे गए हैं। यहाँ पर लिखेंगे श्वेतांबर और दिगंबर किस धर्म से संबंधित है? तो मैंने बताया था कि जैन धर्म में दो भागों में बट गए थे। श्वेतांबर, श्वेतांबर का मतलब कि जो श्वेत वस्त्र पहनकर अपने धर्म को निभाता था श्वेतांबर कहलाया, और दिगंबर का मतलब कि जो नग्न होकर नंगा रहकर अपने धर्म को निभाता था उसे दिगंबर कहा गया। इस बात को ध्यान रखेंगे। बौद्ध धर्म में भी दो भागों में बट गए थे, हीनयान और महायान। यह हीनयान महायान किससे संबंधित है? तो बौद्ध धर्म से, और श्वेतांबर दिगंबर पूछा जाएगा तो जैन धर्म से। ऑप्शन आपका बी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करेंगे कि सांची का स्तूप, स्तूप किस धर्म से संबंधित है? सांची का जो स्तूप है भली भांति जानते हैं बौद्ध धर्म से संबंधित है। कौन से धर्म से? बौद्ध धर्म से। लिखा है कि शेर, शेरशाह ने किस मुगल सम्राट को हराया था? शेरशाह ने किस मुगल सम्राट को हराया था? तो हुमायूं ही था जिसने क्या किया था, मुगल को हराया था, याद रखेंगे। आगे बात करते हैं, आइए देखते हैं, जल्दी जल्दी पहुंच गए हम, जाइए मत। लिखा है कि जहाँ गा जहांगीर का शासन काल क्या था? तो आप जानते हैं कि अकबर का पुत्र का नाम क्या था? जहांगीर। आप जानते हैं कि अकबर की मृत्यु कब हुई थी? 1605 ईस्वी में। और इसके बाद का इसका शासन करेगा तो कहीं पर देख लीजिए 1605 में अकबर की मृत्यु होती है तो 1605 यहाँ पर नहीं दिया है, यहाँ पर 1526 दिया है, यहाँ पर देखिए 1605, तो 1605 से शासन करेगा तो कितना तक करेगा? 1627 तक। तो जहांगीर ने कब शासन किया था, कितना कितना से काल था? तो 1605 से 1627 तक। ऑप्शन आपका डी जो हो जाएगा राइट हो जाएगा, याद रखेंगे, ठीक है। इसके शासनकाल से मैंने अच्छे से लिखवाया है तो उसको भी ध्यान में रखेंगे। छप्पनवा क्वेश्चन लिखा है, छप्पन क्वेश्चन याद रखेंगे। छप्पन क्वेश्चन में लिखा है कि सुलह, सुलह एक कुल का शाब्दिक मतलब है तो सर्व, सार्वभौमिक शांति। कौन सा शांति? सार्वभौमिक शांति इसका मतलब है, ठीक है, याद रखेंगे। ऑप्शन सी आपका राइट हो जाएगा। अगर संतावन की बात करेंगे कि पंद्रह सौ छप्पन में पानीपत की दूसरी लड़ाई में अकबर ने किस, किसे हराया था? तो जो हेमू था उसे हराया था। पानीपत का द्वितीय युद्ध किसके किसके साथ हुआ था ये पूछा जाएगा तो अकबर और हेमू के साथ हुआ था। अब पानीपत का तृतीय युद्ध कब हुआ था? तो सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में हुआ था। पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था? तो पंद्रह सौ छब्बीस में हुआ था। किसके किस बीच हुआ था? तो इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच, और बाबर की उसी समय अपनी स्थापना करता है। यह मैंने बताया है कई बार कि जीतल का अर्थ क्या होता है। जीतल मतलब सिक्का, जीतल मतलब का सिक्का, जीतल मतलब का सिक्का, याद रखेंगे। ऑप्शन सी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करेंगे, ताजमहल का निर्माण किसने कराया था? तो भैया आप जानते हैं शाहजहां जो व्यक्ति था जो ताजमहल का निर्माण कराया था अपने मूल, मूल अपने बेगम के याद में, ठीक है। और दिल्ली का लाल किला भी इसी ने निर्मित कराया था शाहजहां ने, याद रहेगा, कोई दिक्कत है? आगे बात करते हैं, साठवां क्वेश्चन पहुंच गए हैं। कुरुक्षेत्र का, का युद्ध किसने जीता था? जो कुरुक्षेत्र जो महाभारत के नाम से जाना जाता है तो उसमें जीतने वाले कौन थे? पांडव ही जीते थे, ठीक है। तो पांडव जीतेंगे, इसमें तो दूसरा कोई जीतेगा नहीं। ऑप्शन आपका ए आपका राइट हो जाएगा। देख रहे हैं कितना बढ़िया सुंदर सुंदर क्वेश्चन है। आप कहते हैं कि सर क्वेश्चन नहीं बनता है, बनेगा कहीं नहीं, पढ़िएगा तो आप पढ़ते नहीं हैं, पूरा वीडियो को देखिए, दो बार देखिए, नहीं समझ में आ रहे, पूरा समझ में आएगा, पूरा वीडियो को देखिएगा तब ना जी। लिखा है कि हम्पी नगर किस साम्राज्य से संबंधित है? हम्पी जानते हैं कि विजयनगर साम्राज्य की क्या थी? राजधानी थी, तो संबंधित किससे हो जाएगी? डी से। ऑप्शन आपका डी जो हो जाएगा राइट हो जाएगा। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब हुई थी? आप जानबे करते हैं कि उन्नीस सौ छत्तीस, सॉरी तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में हुई थी। ऑप्शन आपका डी जो हो जाएगा राइट हो जाएगा। लिखा है कि अमुक्तमाल्यादा किसने लिखा है? यह पुस्तक जो है किसने लिखा है? तो कृष्ण देव राय ने लिखा है। ऑप्शन आपका डी जो हो जाएगा राइट हो जाएगा। लिखा है अयवार व्यवस्था संबंधित थी। अयवार व्यवस्था किससे संबंधित थी? तो चौंसठ का भली भांति जानते हैं कि चौंसठ का आपका बी हो जाएगा। चौंसठ का बी, चौंसठ का बी क्या है आपका? विजयनगर साम्राज्य से। किससे संबंधित है? अयवार किससे संबंधित था? विजयनगर साम्राज्य से। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करेंगे कि अलबरूनी किसके साथ भारत आया था? तो आप जानबे करते हैं कि गजनवी के समय भारत आया था और गजनवी ने भारत पर सत्रह बार आक्रमण किया था। और आप जानते हैं कि दस सौ पच्चीस का आक्रमण जो किया था सोमनाथ मंदिर पर, और सोना चांदी खूब लूट के गया था। कोई दिक्कत है? आगे बढ़ते हैं। आगे लिखा क्या है देखिए जल्दी जल्दी। लिखा है कि चौथी बौद्ध परिषद किस शासक के काल में हुआ था? तो हमने बताया कि चौथी बौद्ध सभा का आयोजन कनिष्क के शासनकाल में हुआ था और अजात शत्रु के समय प्रथम, द्वितीय कालाशोक में और तृतीय बौद्ध संगति का आयोजन होता है अशोक के समय होता है। तो कनिष्क को मारेंगे, कनिष्क का कहाँ हुआ था? कुंडलवन कश्मीर में हुआ था। इस बात को ध्यान में रखेंगे। लिखा है कि बंगाल में भक्ति आंदोलन का प्रसार किस संत ने किया था? तो बंगाल की बातें हो रहा है तो आपका सड़सठ हो जाएगा, सड़सठ के आपके सी हो जाएंगे। चैतन्य ने बंगाल में भर्ती भक्ति आंदोलन का प्रसार किया था। प्रसार का मतलब उसे विस्तारित करना, याद रहेगा। लिखा है कि तलवंडी किसका जन्म स्थान है? ये कई बार एग्जाम में पीछे पर देखेंगे तो रिपीट किया गया है। तलवंडी पाकिस्तान में पड़ता है। यहाँ गुरु नानक गुरु नानक देव का जन्म हुआ था, ठीक है, स्थान यही है। जबकि बात करेंगे मीराबाई राजस्थान से संबंधित है, जबकि कबीर और रविदास जो हैं यूपी से संबंधित हैं। दोनों कहाँ जन्म हुआ था? यूपी में, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करेंगे, बीजक के बीजक में किसका उपदेश संग, संग्रहित है? तो बीजक की जो बीजक पुस्तक हमने बताया था कबीर की, तो किसका होगा? कबीर का। ऑप्शन आपका ए जो हो जाएगा राइट हो जाएगा, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करेंगे, सत्तरवां क्वेश्चन, सत्तर आ गए, जल्दी जल्दी देखते हैं। लिखा है कि कैप्टन हॉकिंस किस मुगल शासक के दरबार में आया था? तो कैप्टन हॉकिंस जो था उस समय हम बात करेंगे कि महारानी जो एलिजाबेथ थी उनकी मृत्यु हो जाती है 1603 ईस्वी में। 1603 ईस्वी में एलिजाबेथ की मृत्यु हो जाती है। तो उस समय जेम्स प्रिंसेप नाम का व्यक्ति ब्रिटेन का राजा बनता है। वह कैप्टन हाकिम हाकिंस को विदा करता है जो कि जाइए आप भारत में और वहाँ से अपना व्यापार करने का मार्ग प्रशस्त कीजिए। तो उस समय शासन जब आता है उधर से चलता है तो अकबर का शासन था, लेकिन यह कैप्टन हाकिंस जो था भारत जो है वह 1608 में पहुंचता है और इसके बीच में ही अकबर की जो मृत्यु हो जाती है। पहुंचता कब है? 1608 में। कौन? कैप्टन हाकिंस भारत पहुंचता है। लेकिन 1605 ईस्वी में ही अकबर की मृत्यु हो जाती है और उसका पुत्र जो होता है जहांगीर, उसकी उसका शासन हो जाता है। लेकिन कैप्टन हाकिम चला था अकबर के दरबार में आने के लिए, लेकिन वहाँ पर अकबर से भेंट नहीं होती क्योंकि गुजर गया था। तो उसका पुत्र जो था जहांगीर, तो किसके दरबार में पहुँचता है? तो जहांगीर के दरबार में पहुँचता है। ऑप्शन आपका बी आपका राइट हो जाएगा। यहाँ तक को, कोई दिक्कत है? उसके बाद जहांगीर का पुत्र का नाम क्या था? तो शाहजहाँ। और शाहजहाँ का पुत्र का नाम क्या था? तो औरंगजेब। औरंगजेब की मृत्यु कब होती है? तो सत्रह सौ सात ईस्वी में। हम पूरा आपको डिटेल कर देंगे, लेकिन थोड़ा सा समय देखते हुए हम जल्दी जल्दी चल रहे हैं। आपको कोई दिक्कत नहीं है ना यहाँ तक? अगर दिक्कत है तो कमेंट जरूर कीजिए। पूरा वीडियो को देखिए मेरे दोस्त, मेरे भाई। लिखा है कि सलीम चिश्ती, चिश्ती की दरगाह कहाँ स्थित है? तो मोइनुद्दीन चिश्ती का दरगाह अगर पूछा जाएगा तो अजमेर में होगा, लेकिन सलीम चिश्ती का दरगाह पूछा गया तो आगरा में हो जाएगा। ऑप्शन आपका ए जो हो जाएगा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करेंगे कि भक्ति आंदोलन का उत्तर भारत में आरंभ किसने किया था? तो आप जानते हैं कि रामानंद ने आरंभ किया था, मैंने बताया है। अब देखिए संत कबीर का जन्म कहाँ हुआ था? संत कबीर की बात करेंगे तो अभी तुरंत ऊपर ही बताए हैं कि वाराणसी में इनका जन्म हुआ था। ऑप्शन आपका बी जो हो जाएगा राइट, राइट हो जाएगा। लिखा है कि भारत आने वाला पहला यूरोपीय कौन था? आप जानबे करते हैं पुर्तगाल वास्को डी गामा चौदह सौ अंठानवे में भारत आया था। ये आप नौवीं क्लास में पढ़े होंगे भारत का भौगोलिक खोज, ठीक है। ऑप्शन आपका जो हो जाएगा सी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करेंगे। लिखा है प्लासी की, प्लासी की लड़ाई कब हुई थी? आप जानबे करते हैं सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी की लड़ाई हुई थी, ठीक है। इस बात को ध्यान में रखेंगे। अब बक्सर की लड़ाई सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में हुई थी, इन बात को याद रखेंगे। यहाँ पर लिखा है अस्थायी बंदोबस्त किसने लागू किया था? तो आप जानबे करते हैं अस्थायी बंदोबस्त किसने लागू किया था, तो कॉर्नवालिस ने। आपके छिहत्तर के कितना हो जाएंगे, ये आपके राइट हो जाएंगे। कोई दिक्कत? आगे चलते हैं। आइए अब तो समाप्ति हो गया, बानवे क्वेश्चन इसमें पहुंच जाएंगे और आठ क्वेश्चन और बचेगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए जल्दी जल्दी जाइए मत, पूरा जो वीडियो को देखेगा वही हीरो रहेगा। बात समझ में आ रही है? पूरा देखिए आप। लक्ष्मीबाई कहाँ की रानी थी? आप भली भांति जानते हैं भैया कि सतहत्तर जो है लक्ष्मीबाई कहाँ की रानी थी? झांसी की रानी थी, ठीक है। इनका जन्म लेकिन कहाँ हुआ था? तो काशी में हुआ था, याद रखिएगा, यूपी के क्षेत्र में काशी पड़ता है, याद रखिएगा। जन्म काशी में और रानी कहाँ की? झांसी की, याद रखेंगे। लिखा है कि वीर कुंवर सिंह कहाँ के रहने वाले थे? तो वीर कुंवर सिंह के बारे में आप जानबे करते हैं भैया, कहाँ के? तो जगदीशपुर के, जगदीशपुर के ये शासक थे, जमींदार थे, ठीक है। कौन? वीर कुंवर सिंह। और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में इन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। कौन? बिहार से निभाने वाले कौन थे? वीर कुंवर सिंह। इन बात को याद रखेंगे। जबकि पटना से पूछेगा तो पीर अली, ठीक है, याद रखेंगे। जो समझा है, जो किताब को पढ़ा है, उसके अंदर कोई इसमें दिक्कत नहीं होने वाली है। लिखा है कि महात्मा गांधी द्वारा शुरू किया गया पहल पहला जन आंदोलन कौन सा था? महात्मा गांधी द्वारा जो शुरू किया गया पहला पहला जन आंदोलन कौन सा था? तो वो असहयोग आंदोलन था जो 1920 ईस्वी में शुरुआत की गई थी, याद रखेंगे। ठीक है, यहाँ पर लिखा है कि 1916 ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो अंबिका चरण मजूमदार ने की थी। आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, याद रखेंगे। 1916 में, ठीक है, 1915 ईस्वी में, 1915 ईस्वी में महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत आते हैं। ठीक है, तो उसी स, उसके एक साल बाद ही सोलह में महात्मा गांधी भाग लिए थे 1916 में, और उसमें अमिक अंबिका चरण मजूमदार जो थे अध्यक्ष थे। लखनऊ जो अधिवेशन हुआ था 1916 में, यह भी क्वेश्चन पूछा जाएगा कि लखनऊ अधिवेशन कब हुआ था, तो 1916 में। उसके अध्यक्षता किसने की थी? तो अंबिका चरण मजूमदार ने, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, विक्टोरिया टर्मिनल किस किस स्थाप्य स्थाप्य शैली का उदाहरण है? तो आप जानबे करते हैं कि विक्टोरिया जो टर्मिनल है यह किसका है? तो ये नौ गाथिलियन गाथिक का है, यानी नौ गाथिक का। ऑप्शन आपका ए जो हो जाएगा राइट हो जाएगा। ठीक है, याद रखेंगे। इधर लिखा है कि गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण किसने कब किया गया था? तो 1911 ईस्वी में, याद रखेंगे। लिखा है कि भारतीय भारत में रेलवे की शुरुआत कब हुई थी? तो पंद्रह अठारह सौ तिरपन ईस्वी में लॉर्ड डलहौजी के समय हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे कि महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत भारतवर्ष कब लौटे थे? तभी तुरंत बताए हैं 1915 ईस्वी में भारतवर्ष लौटे थे लौटे थे। सविनय अवज्ञा आंदोलन कब आरंभ हुआ था? तो सविनय अवज्ञा आंदोलन जो हुआ था आप भली भांति जानते हैं कि 1930 में हुआ था। ठीक है, आगे बात करेंगे। देखिए बस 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 अब थोड़ा सा ही बच्चा है। लिखा है कि महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? तो राजनीतिक गुरु जो थे गो राजनीतिक गुरु थे गोपाल कृष्ण गोखले। गोपाल कृष्ण गोखले जो थे महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे। ठीक है, क्यों माना गया था, इनकी अलग कहानी है। ठीक है, लिखा है कि दांडी मार्च से किस आंदोलन की शुरुआत हुई थी? तो दांडी मार्च से भली भांति जानते हैं, भली भांति जानते हैं कि सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत हुई थी 12 मार्च 1930 को। 12 मार्च 1930 को। स्वदेशी आंदोलन कब स्टार्ट हुई थी? तो 1905 को। असहयोग आंदोलन 1920 को। भारत छोड़ो आंदोलन उन्नीस सौ उन्नीस सौ बयालीस में। कब? 1942 में। महात्मा गांधी ने इसी आंदोलन में करो और मरो का नारा दिया था, इस बात को भी ध्यान रखेंगे। बिहार में चंपारण सत्याग्रह कब हुआ था? बिहार में चंपारण सत्याग्रह नील की खेती के लिए हुआ था और 1917 ईस्वी में हुआ था, इस बात को याद रखेंगे। लिखा है कि गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? तो 1931 ईस्वी में हुआ था, इन बात को ध्यान में रखेंगे। साइमन कमीशन भारत कब आया था? तो 1928 ईस्वी में भारत आया था साइमन कमीशन। ठीक है, उसमें सातों साइमन कमीशन में सातों जो थे अंग्रेज थे, इसलिए इनका विरोध किया गया था। लिखा है कि गंगा पुत्र किसे कहा जाता है? तो आप जानते हैं जो गंगा जी के पुत्र, गंगा जी के पुत्र जो कहा जाता है महाभारत देखेंगे तो भीष्म पितामह को कहा जाता है। तो सी आपका ऑप्शन हो जाएगा भीष्म को। किसको कहा जाता है गंगा पुत्र? भीष्म को कहा जाता है, याद रखेंगे। महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? आप जानबे करते हैं बोध गया में हुई थी ज्ञान की प्राप्ति, इसमें क्या छिपाना डिपाना है। अगला क्वेश्चन बस लास्ट क्वेश्चन है, आठ क्वेश्चन बचे हुए हैं बस। आइए भागिए मत, पूरा वीडियो को देखिए मेरे दोस्त। लिखा है कि स्तूप का संबंध संबंधित है। स्तूप किससे संबंधित है? स्तूप ऐसे होते हैं और जो बौद्ध धर्म के अनुयायी होते थे, जो मर जाते थे तो उनकी अस्थियाँ इसमें ला कर रख दी जाती थी, तो यानी बौद्ध धर्म से संबंधित है। स्तूप किससे संबंधित है? तो बौद्ध धर्म से, याद रखेंगे। यहाँ पर बात करेंगे चौरानवे, महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? तो भली बात ही जानते हैं, अगर गौतम बुद्ध का जन्म पूछा जाता तो लुम्बिनी में, महावीर का जन्म पूछा गया है तो कुंडलवन वैशाली में हुआ था। ऑप्शन आपका सी जो हो जाएगा राइट हो जाएगा। अकबर का वित्तीय मंत्री कौन था? तो टोडरमल। कौन था? टोडरमल। आपका सी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। अब बात करेंगे अकबर, अकबरनामा जो पुस्तक इसकी रचना किसने की थी? अब्दुल फजल ने। किसने? अबुल फजल ने इसकी रचना की थी, जो अकबर, अकबरनामा है। ठीक है, यहाँ पर बात करेंगे दिल्ली से दौलताबाद किस शासक ने राजधानी को परिवर्तन करवाया था? तो मोहम्मद बिन तुगलक जो था वह दिल्ली से दौलताबाद अपनी राजधानी को करवाई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करेंगे, अंतिम क्वेश्चन अब आ गए हैं इधर। लिखा है कि ताजमहल, ताजमहल किस नदी के किनारे स्थित है? तो यमुना नदी के किनारे है। किसने बनवाया था? शाहजहां ने। ठीक है, दिल्ली का किला भी शाहजहां ने बनवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करेंगे, भारत का अंतिम मुगल सम्राट कौन था? बहादुर शाह जफर। और इसे रंगून ले जाके इसकी हत्या कर दी गई थी। रंगून कहाँ पड़ता है? तो म्यांमार में पड़ता है, इस बात को भी ध्यान में रखेंगे। सौवा क्वेश्चन लिखा है कि भारत में मुगल वंश की स्थापना किसने की? तो वह बाबर था। पानीपत का प्रथम युद्ध जो हुआ था 1526 में, उसी समय मुगल वंश की स्थापना होती है। तो दोस्त आपको वीडियो कैसा लग रहा है आप ज़रूर कमेंट करें। अगर आप वीडियो को पूरा देखे हैं, हमने जल्दी जल्दी बताने का प्रयास किया, अगर पूरा वीडियो को देखे हैं, जो भी आपको समस्याएं हैं ज़रूर कमेंट करें। आपको पूरा यहाँ तक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, जितना कहा जाए उससे बहुत बहुत धन्यवाद मेरे दोस्त।